हेलो एवरीवन, मैं devesh dewangan आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत करता हूं। हम लोग circle को लेकर चल रहे हैं, उसी को आगे बढ़ाएंगे। पिछले वाले पार्ट में मैं circle के कुछ बेसिक्स बताया हूं और कुछ क्वेश्चंस बताया हूं, उसी को हम लोग आगे लेकर चलेंगे। हर पार्ट में आपको कुछ नया क्वेश्चन मिलेगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। एक वृत्त की त्रिज्या तीन मीटर है, दूसरे वृत्त की त्रिज्या क्या होगी जिसका क्षेत्रफल पहले वृत्त के क्षेत्रफल से नौ गुना है। The radius of a circle is three metre, then find out the radius of other circle whose area is nine times of the first circle. तो देखना है, ऐसे प्रश्नों को बनाने का प्रयास करना है अभी। तो देखो हम लोग ये देखो एक कैपिटल आर लेके चलते हैं, एक स्मॉल are लेके चलेंगे, क्योंकि यहाँ पे दो circle और दो रेडियस की बात हो रही है। ठीक है, तो मैं दूसरे का लेके चलता हूं कैपिटल आर, तो ये पाई आर स्क्वायर हो जाएगा। area की बात कर रहे हैं, ठीक है ना, area की बात कर रहे हैं तो ये किसके बराबर है बोल रहा है, जो पहला वाला जो circle है पाई आर स्क्वायर जिसका area है उसके नाइन टाइम्स के बराबर है, ऐसा बोल रहा है। दिया हुआ यहाँ पे नौ गुने के बराबर है, ऐसा ये दिया हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पे ये भी दिया हुआ है, यहां से पाई पाई आप डायरेक्ट हटा सकते हैं, ये बच गया r square is equal to nine, और ये स्मॉल are का वैल्यू दिया हुआ है थ्री मीटर, क्योंकि ये पहले वाला का है। तो यहां से मैं क्या लिख सकता हूं, थ्री स्क्वायर ऐसा लिख सकता हूं। ठीक है, यहां से आर का वैल्यू क्या आ जाएगा, देखिए ये नाइन इंटू नाइन, ये आ गया नाइन मीटर। तो दूसरे वाले circle का रेडियस कितना आ जाएगा, नाइन मीटर आ जाएगा। यही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ठीक है, अभी और क्वेश्चन बना के देखते हैं उसमें क्या दिया हुआ है। देखो ध्यान से क्वेश्चन को सुनना है। दो वृत्तों की परिधियों में एक अनुपात तीन का अनुपात है। बड़े वृत्त की परिधि तीन सौ छियानवे सेंटीमीटर है, छोटे वृत्त की त्रिज्या ज्ञात करें। बहुत ध्यान से, the ratio between the circumference of the two circle is one ratio three, the circumference of bigger circle is three ninety six centimetre, then find out the radius of smaller circle. इसको ध्यान से समझना है। इसमें दो circle की बात किया है, फिर से एक स्मॉल है और एक बिग है, तो स्मॉल ले लेते हैं और ये बिग ले लेते हैं। ठीक है, इसका जो है क्या हो जाएगा, circumference two pi r, small r ले लेते हैं उसमें। और बिगर का तो यहाँ पे दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, थ्री नाइंटी सिक्स, ये थ्री नाइंटी सिक्स ये तो दिया हुआ है क्वेश्चन में। इनके बीच का रेशियो दिया है वन रेशियो थ्री, यही दिया हुआ है क्वेश्चन में, ध्यान से देखेंगे। दो वृत्तों की परिधियों में अनुपात एक अनुपात तीन है, क्वेश्चन में दिया हुआ है। हमको क्या निकालना है, छोटे वृत्त की त्रिज्या स्मॉल are हमको निकालना है। ठीक है, चलिए देखते हैं ये कहां से क्या आ जाएगा, ऐसे इसको चाहो तो अभी मल्टीप्लाई कर लो, चाहो तो बाद में करोगे तो भी चलेगा, ठीक है ना, बाद में करेंगे। चलिए टू इंटू थ्री ये पाई और ये आर, पाई आर, मैं ट्वेंटी टू अपॉन सेवन इसको लिख लूं क्या, ठीक है, ट्वेंटी टू अपॉन सेवन ये r is equal to three nine six, ये ऐसा हो जाएगा, है ना। आर का देखो वैल्यू क्या आएगा, ये three nine six into seven divided by two into three into ये ट्वेंटी टू, ठीक है। टू इंटू थ्री को मैं क्या लिख लूं, यहाँ पे सिक्स लिख लेता हूँ, चलिए ऐसा मैं लिख लिया। ये इलेवन टू जा, ठीक है, ये इलेवन थ्री जा एंड इलेवन सिक्स जा और ये सिक्स सिक्स जा, ऐसा ये कैंसिल हो गया। फिर ये कितने टाइम्स कैंसिल हो जाएगा, थ्री टाइम्स, तो रेडियस यहां से कितना आ जाएगा, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन। हम लोग इसमें किसमें दिया हुआ है, सेंटीमीटर में दिया हुआ है क्या, हाँ, तो ये सेंटीमीटर, रेडियस इसका कितना आ जाएगा, ट्वेंटी वन सेंटीमीटर, किसका, स्मॉलर circle का, यही क्वेश्चन में पूछा हुआ है। तो इस टाइप का ये क्वेश्चन है, थोड़ा सा पहले पार्ट से हटके है, ऐसे ही कुछ क्वेश्चन हम लोग करेंगे। फिर इस, उसके बाद हम लोग कुछ शेडेड पोर्शन जो जिसमें डायग्राम दिया रहेगा वैसा भी कुछ क्वेश्चन करके देखेंगे। तो एक क्वेश्चन और बना के देखते हैं, फिर उसके बाद डायग्राम वाला क्वेश्चन देखेंगे। देखो यहाँ पे एक और क्वेश्चन दिया हुआ है, दो वृत्तों के व्यास में अनुपात तीन अनुपात पांच है, तो उनके क्षेत्रफलों का अनुपात क्या होगा। The ratio between the diameter of the two circle is three ratio five, then what will be the ratio in their areas. देखो ये क्वेश्चन बहुत इंटरेस्टिंग है, इसको बनाना है कैसे। दो दिया हुआ है, दो, और पहला वाला जो रेशियो है छोटा है तो मैं उसको स्मॉल are ले लेता हूं, ठीक है। ये पाई आर स्क्वायर, यही area यही होता है ना, area वन ले लेते हैं और ये area टू ले लेते हैं, ये होता है पाई कैपिटल आर स्क्वायर, दोनों area ही है, ठीक है, pi r square pi r square, small r capital R. यहां से आप लोग सीधा सीधा ये पाई पाई कैंसिल कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। Small r square capital R square, यहां पे क्या दिया हुआ है, यहां पे रेडियस में दिया हुआ है, सॉरी डायमीटर में दिया हुआ है रेशियो, ठीक है। तो ये ये क्या है, यहाँ पे रेडियस है, तो रेडियस क्या होता है, डायमीटर का आधा होता है, तो थ्री दिया है तो थ्री बाई टू रख लेता हूं मैं, वैसे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, फिर भी मेथड से मैं चल रहा हूं। ये फाइव बाई टू स्क्वायर, ठीक है। अब यदि थ्री और फाइव रखेंगे तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि नेक्स्ट स्टेप में ऑलरेडी दोनों कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। यहां से टू स्क्वायर, इधर भी टू स्क्वायर वही रहेगा, हालांकि फाइव स्क्वायर थ्री स्क्वायर बाहर निकलेगा, वो कैंसिल हो जाएगा, बच क्या जाएगा यहाँ से थ्री स्क्वायर और ये फाइव स्क्वायर, तो यहां से कितना आ जा रहा है ये नाइन बाई ट्वेंटी फाइव। तो क्या पूछा हुआ है क्वेश्चन में, दोनों के क्षेत्रफलों में अनुपात क्या हुआ, what will be the ratio in their areas, यही पूछा हुआ है। तो area one ratio area two क्या हो जाएगा, ये नाइन रेशियो ट्वेंटी फाइव, ये हमारा रिक्वायर्ड आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन बहुत इजी था, ऐसा ऐसा क्वेश्चन हम लोग अभी बहुत सारा बना के देखेंगे। इसके बाद वाला क्वेश्चन तो डायग्राम वाला है वो देखेंगे, बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग है। ये क्वेश्चन एग्जाम में आ चुका है, पूरा जो तीनों क्वेश्चन बताने वाला हूं तीनों आ चुका है, तो उसको ध्यान से आप लोग समझेंगे। चलिए यहाँ पे एक डायग्राम वाला क्वेश्चन है। दी गई आकृति में छायांकित भाग क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। Find the area of shaded portion the given figure. देखिए यहाँ पे आपको क्वेश्चन डिस्प्ले हो रहा होगा, लेकिन मैं अपने हेल्प के लिए एक फिगर ड्रॉ कर लेता हूं। देखो यहाँ पे ये ऐसा है, फिर ये ऐसा है और ये बना हुआ। एक्चुअली में ये क्या है, एक सेक्टर है, एक circle का एक हिस्सा है, सेक्टर है, और ये ऐसा दिया हुआ है, ये पोर्शन को वो ऐसा किया हुआ है, ठीक है। ये थर्टी डिग्री और ये सेवन सेंटीमीटर यहां से यहां तक, और ये थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, यही दिया हुआ है डायग्राम में। इस थ्री पॉइंट फाइव को मैं सेवन बाई टू लिख लेता हूं सेंटीमीटर, वही मतलब है हमको इसका area निकालना है, इस पोर्शन का area निकालना है। तो ये क्या होगा, एक circle का सेक्टर दिखाई दे रहा है, लेकिन ये यहां तक अलग है, यहां तक अलग है। तो इस बड़े वाले जो हिस्से से ये छोटा वाला हिस्सा बाहर निकाल देंगे तो ये वाला area हमको मिल जाएगा। इजी है, उसमें कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगा। तो इसके लिए करना क्या होगा हमको, देखो area की बात कर रहे हैं, ठीक है, ये पाई पाई तो रहेगा ही, आर स्क्वायर ये देखो seven centimetre, seven square into theta by three sixty होता है, तो ये थर्टी बाई थ्री सिक्सटी, ये तो होगा ही होगा, यही होता है area of sector. देखेंगे आप लोग, फार्मूला भूलेंगे नहीं, ठीक है ना। उसके बाद माइनस पाई आर स्क्वायर, यहां पे देखो सेवन बाई टू है, ठीक है, ये seven by two whole square into theta by three sixty वही होगा थर्टी बाई थ्री सिक्सटी, ठीक है, यहां मैं मल्टीप्लाई लगा लेता हूं, ये ऐसा हो गया, ठीक। इसको देखो आगे कैसे सॉल्व करना है। देखो सॉल्व करने के इसको बहुत सारे तरीके हैं, लेकिन हमको उनमें से सबसे सरल तरीका को ढूंढना है। पाई में कॉमन ले लिया, ठीक है, पाई के को ऐसा लिख सकते हैं हम लोग ट्वेंटी टू पॉइंट सेवन, और ये थर्टी बाई थ्री सिक्सटी भी कॉमन ले सकते हैं, ये थर्टी बाई थ्री सिक्सटी दोनों में कॉमन ले लिया। अंदर क्या बचा, ये सेवन स्क्वायर यानी कि फोर्टी नाइन बच गया, और ये फोर्टी नाइन बाई फोर बच गया, सेवन स्क्वायर ये two square forty nine by four ये बच गया हमारा, ठीक है। ऐसा करने का फायदा ये हुआ है, देखो यहां से ये कितना पूरा ट्वेल्व टाइम्स कैंसिल हो गया, यहां से बारह तिया छत्तीस होता है, ठीक है, ये सिक्स टाइम्स इलेवन टाइम्स ये कैंसिल हो गया है, ठीक है। अब देखो आगे यहाँ पे जगह कम पड़ गया, eleven by seven into six ये ऐसा हो गया।
यहां से फिर हम लोग फोर्टी नाइन कॉमन ले सकते हैं, ये फोर्टी नाइन को कॉमन ले लिए, अंदर बच गया one minus one by four, यही हो जा रहा है। अब देखो कैलकुलेशन कितना इजी हो गया। अभी तक हम लोग ने किसी प्रकार का ज्यादा टफ यहाँ पे मल्टीप्लीकेशन या डिवीजन नहीं किया है, बस होते जा रहा है, करते जा रहा है, ठीक है ना। ये सेवन सेवन जब फोर्टी नाइन होता है, ये होता है सेवेंटी सेवन बाई सिक्स, ऐसा हो जाएगा। ये one minus one by four, ये हो जाएगा थ्री बाई फोर, फिर से कैंसिल हो गया, देखो थ्री टू जा। कितना आसानी से हम लोग कैलकुलेशन करते जा रहे हैं। ये हो जाएगा seventy seven divided by eight, एक यहाँ पे हम लोग को क्या करना पड़ेगा, डिवीजन करना पड़ेगा, ठीक है। तो चलो इसको ऐसा कर लेते हैं, इसमें आसानी होगी, ऐसा करके कर लेते हैं, ठीक है। कितना टाइम्स कैंसिल होगा ये, एट नाइन जा सेवेंटी टू, ये बच गया फाइव, ये पॉइंट लगा लिए, ठीक है। यहां से ऐसा कर लिए, एट सिक्स जा फोर्टी एट, ठीक है, फोर्टी एट, ठीक है, बच गया टू जीरो, एट टू जा सिक्सटीन, ये फोर जीरो और ये एट फाइव जा, तो कुल मिला के कितना आ गया nine point six two five. क्या आ गया ये nine point six two five. और हम लोग area कैलकुलेट कर रहे थे शेडेड पोर्शन का, तो ये क्या हो जाएगा nine point six two five centimetre में था, सेंटीमीटर स्क्वायर, ये हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये मैं आपको समझाने के लिए बहुत धीरे धीरे सॉल्व करते हुए बनाया हूं। यदि आप इसको समझ के बनाएंगे तो बहुत ईजिली जल्दी से बन जाएगा, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। इतने दूर तक जाने में सिर्फ यहीं पे हमको डिवीजन करना पड़ा, बाकी डिवीजन करने की आवश्यकता हमको नहीं पड़ी, ठीक है। तो ऐसे इसको बनाना है। अभी और क्वेश्चन ऐसे ही बना के देखते हैं, इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग, सभी क्वेश्चन को ध्यान से समझना है, सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन भी ऐसा है, छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, find the area of shaded portion, ठीक है, एक और दूसरा निकालना है length of borders of shaded portion, छायांकित भाग का सीमा की कुल लंबाई ज्ञात करना है। तो देखना है इसको कैसे बनाना है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, ठीक है। देखो मैं ड्रॉ कर लेता हूं पहले, आपके क्वेश्चन में दिखाई दे रहा होगा, ये मेरे हेल्प के लिए है ताकि मैं आपको ऐसा, क्योंकि वो क्वेश्चन मुझे दिखाई नहीं देता है, ठीक है ना, वो सिर्फ वो क्वेश्चन सब बाद में आता है तो मैं तो देख नहीं पाता हूं उसको। देखो ये ऐसा अब बना है, ठीक, ऐसा हो गया। यहां से ये डायमीटर है, ये देखो ये डायमीटर है, उसके बाद यहां से इसका सेंटर है, और ऐसा करके ऐसा, मतलब जितना इधर निकला है उतना इधर डूबा हुआ है, ठीक है। और ये रेडियस दिया है फाइव सेंटीमीटर, ठीक है। तो ये अंदर वाला जो circle है इसका रेडियस क्या हो जाएगा, स्मॉल are ले लेते हैं, ये फाइव बाई टू हो जाएगा और आधा हो जाएगा इसका सेंटीमीटर, ठीक है। हमको area निकालना है इसका, इसका area निकालना है, इस टाइप से जो दिख रहा है उसका area निकालना है। पहला क्वेश्चन area ही निकालना है ना, ठीक। तो पहले हम लोग पहला क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं। तो आप लोग इसमें ध्यान से देखो कि इस पोर्शन को यदि उल्टा करके यहां रख दें तो फिक्स हो जाएगा, इस पोर्शन को उल्टा करके यहां रख दें तो फिक्स हो जाएगा, क्योंकि ये वही है, ठीक है, जिधर इतना डूबा हुआ है इधर उतना निकला हुआ है। इसका मतलब क्या है, ये इस circle का आधा है। कुल मिला के ये क्या हो गया, इस circle का आधा हो गया। ये हिस्सा इस circle का इतना छूट रहा था, यहां से कवर कर लिया उसको। तो क्या निकालना है अपने को, एक्चुअली में क्या निकालना है, पाई, कैपिटल आर है यहाँ पे, capital R square by two, ये निकालना है। समझ में आया क्यों? क्योंकि इस हिस्सा को ये कवर कर रहा है, तो अलग से इतना निकालने की जरूरत नहीं है, फिर इतना घटा रहे हैं, फिर इतना जोड़ रहे हैं, सीधा सीधा इसको यहाँ फिट कर लेते हैं हम लोग। ये हो जाएगा, यहां से कितना आ जाएगा ये ट्वेंटी टू बाई सेवन, और यहां से रेडियस कितना है फाइव है, तो फाइव इंटू फाइव बाई ये टू, ये कर लिया हम लोग, ठीक है। इतना में ये निकल के सामने आ जाएगा। देखो तो क्या आता है यहां से, ये इलेवन हो जाएगा क्या, ठीक है, इलेवन इंटू ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव बाय सेवन। क्या यहाँ पे थोड़ी दिया हुआ है कि किसका पाई का वैल्यू क्या यूज करना है अपने को, नहीं दिया है, ठीक है। इसके बाद इसको आगे कैलकुलेट करेंगे, ये कितना हो जाएगा, यहां से मैं कैलकुलेट कर लूं कैसे करके, ट्वेंटी फाइव इंटू इलेवन, तो ये ट्वेंटी फाइव इंटू ट्वेंटी फाइव, ये ऐसा, सॉरी ट्वेंटी फाइव, ये फाइव सेवन, ये टू सेवेंटी फाइव है ना, तो two seventy five by seven, ठीक है, ये ठीक है, ये आ जाएगा thirty nine point three centimetre square answer. Calculation हमको सिर्फ यहां पे करना पड़ा, ये तो फिर भी हो गया ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव दिख रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ उसमें, ठीक है, यहीं पे करना पड़ा। एक क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन इसी में क्या दिया हुआ है देखो, वो भी इंटरेस्टिंग है, बहुत अच्छे क्वेश्चन में से। Length of borders of the shaded portion, ठीक है, छायांकित भाग के सीमा की कुल लंबाई। इसका मतलब देखो, यहां से यदि हम लोग स्टार्ट करेंगे, ऐसा चलेंगे, जो जो मैं डार्क कर रहा हूं ना, ये ये पोर्शन, फिर यहां से स्टार्ट करेंगे, ऐसा चलेंगे, इसका लेंथ हमको निकालना है, ठीक। तो इसमें दो चीज आप ध्यान देंगे, देखो यहां से जब हम लोग यहां चलेंगे तो ये तो circle का आधा दिख रहा है, circumference जो भी बन रहा है उसका आधा दिख रहा है। इसका मतलब टू पाई कैपिटल आर का आधा दिख रहा है, ये बाई टू कर लिया मैं, क्योंकि यहां से यहां तक चला मतलब आधा है, ठीक। दूसरा ये हिस्सा और ये हिस्सा मिलके एक circle का हिस्सा बना रहा है, क्योंकि ये इसको नीचे लाओगे तो ऐसा बन जाएगा ना, मतलब ये हिस्सा और ये हिस्सा मिलके एक circle का हिस्सा बना रहा है। कौन सा वाले circle? छोटे वाले circle का, प्लस पा सॉरी यहां पे क्या आ जाएगा, टू पाई स्मॉल are, ये ऐसा आ जाएगा स्मॉल are, ये वाला। ये है इस क्वेश्चन में देखने लायक, ठीक है। यहां से टू और टू कैंसिल हो जाएगा, पाई कॉमन निकाल लिया मैं, small r sorry capital R five, और यहां पे दिया हुआ है ये फाइव बाई टू, ठीक है। यहां पे टू बचा हुआ है, two into five by two, ये ऐसा हो जाएगा, ठीक है। ये और ये कैंसिल, फाइव फाइव आ गया टेन, तो इसका आंसर आ जाएगा टेन पाई, टेन पाई, और ये सेंटीमीटर में था, ठीक, टेन पाई सेंटीमीटर, ये हमारा आंसर आ जाएगा। अब यदि मैं क्वेश्चन में जो ऑप्शन था उसमें टेन पाई था, इसलिए मैं टेन पाई ले रहा हूं, और यदि मान लो टेन पाई की जगह वो पॉइंट में दिया रहा था तो ten into twenty two upon seven आप लोग कर लीजिएगा, तो जो भी आंसर आ जाएगा वो आंसर हो जाएगा, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं। लेकिन ऑप्शन में ऐसा था टेन पाई, इसलिए मैं टेन पाई ले रहा हूँ। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक है। ऐसा ही क्वेश्चन एक और यहाँ पे मेरे पास दिया हुआ है, उसको भी अभी बना के देखते हैं। ये जितना भी क्वेश्चन बता रहा हूँ ये अच्छे लेवल का क्वेश्चन है, ये सब क्वेश्चन को आपको छोड़ना नहीं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, नेक्स्ट क्वेश्चन भी ऐसा ही है, find the area of shaded portion, छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात करो। चलिए दिया हुआ है, आप लोग के क्वेश्चन में दिखाई दे रहा होगा, ये कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है, एक क्या बना हुआ है, रेक्टेंगल बना हुआ है, ऐसा एक रेक्टेंगल बना हुआ है, उसमें से कुछ circle का हिस्सा ये काटा हुआ है, ये ऐसा किया हुआ है, और ये वाले हिस्से का हमको क्या निकालना है, area निकालना है। ये दिया है अठारह सेंटीमीटर है क्या यहाँ पे, ठीक है, अठारह सेंटीमीटर ये दिया हुआ है, और ये चौदह सेंटीमीटर ऐसा दिया, ये यहां से यहां तक चौदह सेंटीमीटर दिया है। इसका मतलब यहां से इसका रेडियस कितना हो जाएगा, रेडियस हो जाएगा सेवन सेंटीमीटर इसका, इस circle का, ठीक है, सेमी सर्कल का रेडियस, ठीक है। चलो इतना तो हो गया। तो हमको निकालना है इस पोर्शन का area, तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, इस रेक्टेंगल का area हम लोग पहले निकालेंगे, ठीक है, रेक्टेंगल के लेंथ इंटू ब्रेड्थ करेंगे, और उसमें से इस area को, इस आधे circle के area को, सेमी सर्कल के area को घटा देंगे, तो मिल जाएगा अपने को रिक्वायर्ड area. क्या हो जाएगा यहां से देखो, area अठारह इंटू फोर्टीन पहला ये पूरा हो गया, माइनस पाई आर स्क्वायर, लेकिन आधा है बाई टू, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, इसको यहीं पे मल्टीप्लाई कर लें क्या, ठीक है, ये हो जाएगा टू फिफ्टी टू, अठारह चौक बहत्तर होता है, ठीक, टू फिफ्टी टू। यहां से Twenty two upon seven into radius कितना है यहां से सेवन है, सेवन इंटू सेवन, ठीक है। इसको ऊपर लिख लूँ क्या मैं, बाई टू को नीचे में लिख लूंगा फिर सेवन इंटू सेवन ये बाई टू, ये वाला ऐसा मैं कर लिया, ठीक है। ये हो जाएगा टू फिफ्टी टू माइनस ये सेवन सेवन में कैंसिल कर लिया गया, इलेवन टाइम्स कैंसिल कर लिया, ये आ गया सेवेंटी सेवन, ठीक है। यहां से आ गया ये one seventy five centimetre square, कितना आ जाएगा one seventy five centimetre square. तो देखो हम लोग क्या किए, सबसे पहले रेक्टेंगल का area, उसमें से ये वाला हिस्सा का area को घटा दिया बाई टू, इसलिए क्योंकि ये circle का आधा है, ठीक है। सॉल्व किए तो one seventy five centimetre square आ गया। इस टाइप का एक और एक और क्वेश्चन है मेरे पास, आगे आने वाले पार्ट्स में आएगा वो वो क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ था। इधर भी ऐसा circle था, इधर भी ऐसा circle था, ऐसा क्वेश्चन। तो इस टाइप का जो भी क्वेश्चन था वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ऐसे क्वेश्चन को आप लोग ध्यान से बनाएंगे और बार बार बना के देखेंगे। अभी और क्वेश्चन बना के देखते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, इसके बाद और क्वेश्चन देखेंगे। वृत्त के चतुर्थांश का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसकी परिधि बाईस सेंटीमीटर। बहुत ही लॉजिकल क्वेश्चन है, ध्यान से समझना है। Find the area of the quarter of a circle whose circumference is twenty two centimetre. ठीक है, एरिया ऑफ क्वार्टर निकालना है, वृत्त के चतुर्थांश का क्षेत्रफल निकालना है। तो देखो इसको कैसे करना है। यहां पे क्या दिया है, circumference दिया है two pi r is equal to twenty two, ये दिया हुआ है, ठीक है ना। तो two into twenty two upon seven, radius मैं पहले निकाल लूंगा, ये ट्वेंटी टू दिया हुआ है, ठीक है, ठीक है, कैंसिल हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, दिया हुआ क्या हो जाएगा, ये twenty two eight twenty two cancel, radius is equal to क्या हो जाएगा सेवन बाई टू, इसको सेवन बाई टू ही रखते हैं, ठीक है, सेंटीमीटर, सॉल्व करने में आसानी होगी, सेवन बाई टू ही रखते हैं। हमको निकालना है area, वृत्त के चतुर्थांश का area निकालना है। चतुर्थांश मतलब यहाँ पे एरिया ऑफ क्वार्टर, इसका मतलब उसके वन अपॉन फोर्थ को निकालना है, one upon fourth pi r square, तो twenty two upon seven r square. देखो यहां से, इसीलिए मैं इसको रखा हुआ था ताकि आगे वाले स्टेप में मैं इसको आसानी से रख सकूं, ठीक है। ये और ये कैंसिल हो गया, ठीक है, ये कितने टाइम्स, इलेवन टाइम्स ये कैंसिल हो गया, ठीक। ये कितना हो जाएगा, ये सेवेंटी सेवन बाई एट। इस कैलकुलेशन को थोड़ी देर पहले हम लोग क्वेश्चन में कर चुके हैं, ये आता है nine point six two five, ठीक है, सेम कैलकुलेशन कर चुके हैं सेवेंटी सेवन बाई एट, तो इसका area आ गया nine point six two five centimetre square. तो ये है वन अपॉइंट फोर, ये इस चीज को यहाँ पे समझना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, ये भी लॉजिकल क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन एग्जाम में आया था और बहुत लोगों ने इसे छोड़ दिया जबकि इस क्वेश्चन में कुछ नहीं था। चलिए देखते हैं, वृत्त के त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल ठीक है, वृत्त के क्षेत्रफल का एक बटे दस है। वृत्त के त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल वृत्त के क्षेत्रफल का एक बटे दस। ध्यान से पढ़ेंगे तो त्रिज्या खंड का कोण ज्ञात कीजिए। The area of the sector of a circle is one upon ten of the area of the circle. मतलब टोटल area का क्या है वो वन अपॉन टेन है। कौन सा area of the sector, sorry the area of the sector of a circle is one upon ten of the area of the circle. Total area का जो वह सेक्टर है वो क्या है, वन अपॉन टेन है। ठीक है, then find out the angle of sector, then find out the angle of sector. तो देखिए इसमें हमको कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं है, ना area के फॉर्मूला लगाने की आवश्यकता है, ना कुछ करने की आवश्यकता है। सीधा सीधा क्या बोल रहा है, टोटल area का क्या है वो वन अपॉन टेन है। मेरी बात को ध्यान से सुनिएगा, टोटल area का क्या है वो वन अपॉन टेन है। ठीक है, इस बात से सहमत हैं आप? टोटल area का क्या है वो वन अपॉन टेन है। इसका मतलब टोटल एंगल जो थ्री सिक्सटी होता है, थ्री सिक्सटी डिग्री होता है पूरा टोटल एंगल, उसका भी क्या हो जाएगा वो एंगल वन अपॉन टेन हो जाएगा। सीधा सीधा क्या हो जाएगा, वन अपॉन टेन हो जाएगा। यानी कि वह जो एंगल है वह कितना हो जाएगा, थर्टी सिक्स डिग्री। सीधा सीधा यही आंसर हो जाएगा। तो ये बहुत इजी क्वेश्चन था, लेकिन इस क्वेश्चन को भी बहुत लोगों ने छोड़ दिया। क्वेश्चन में कुछ कुछ नहीं था, यदि आप सेक्टर, सेगमेंट ये सबको समझते हैं तो इसमें कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं होना चाहिए। सीधा सीधा वन अपॉन टेन हम लोग कर लिए। तो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ऐसा क्वेश्चन आपसे कभी भी नहीं छूटना चाहिए। ठीक है, चलिए देखते हैं दो क्वेश्चन और क्या क्या दिया हुआ है। ठीक है, दो क्वेश्चन और दिया हुआ है, उसको भी अभी समझने का प्रयास करते हैं। चलिए देखते हैं क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। किसी त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल वन फाइव फोर जीरो पंद्रह सौ चालीस सेंटीमीटर स्क्वायर है, वह केंद्र पर पचास डिग्री का कोण अंतरित करता है। वृत्त की त्रिज्या ज्ञात कीजिए। The area of any sector is fifteen forty centimetre square and it make fifty degree angle at the centre, then find out the radius of the circle. बहुत इजी है, area of sector हमको लगाना है फार्मूला, हम वो निकल के बाहर आ जाएगा। देखो area of sector क्या होता है, pi r square theta by three sixty, ये तो हम लोग जान रहे हैं। ठीक है, इसी को लगाएंगे। देखो area of sector दिया है फिफ्टीन फोर्टी, ये फिफ्टीन फोर्टी हो गया, ठीक है, ट्वेंटी टू अपॉइंट सेवन हो गया, इंटू रेडियस हमको निकालना है, ये आर स्क्वायर हो गया। कितना डिग्री वो बनाता है वहां पे बोल रहा है फिफ्टी डिग्री बनाता है, ये फिफ्टी बाय थ्री सिक्सटी। जो जो क्वेश्चन में बोला है उसको मैं फार्मूले में रख लिया, कुछ नहीं किया हूं अपने मन से, जो जो क्वेश्चन में बोला है उसको मैं फार्मूले में रख लिया। ठीक है, अभी देखते हैं आर स्क्वायर को एक साइड लेते हैं, बाकी को एक साइड लेते हैं, इसको पहले कैंसिल कर लेते हैं। चलो ठीक है, r square is equal to fifteen forty into seven into thirty six divided by twenty two into five.
यही हो जाएगा आर स्क्वायर का वैल्यू, ठीक है, जो इधर का ले लिया उसको मल्टीप्लाई कर लिया, ठीक। अभी देखो आगे अब कैसे करना है, चलिए ये हो जाएगा इलेवन टू जा, और ये कितना हो जाएगा इलेवन वन जा, फिर इलेवन फोर जा, और ये जीरो, ऐसा ये हो जाएगा, ठीक है। और इसको चाहो तो कैंसिल कर सकते हो टू और ये सेवेंटी, ऐसा कैंसिल कर लिए। इसको कैंसिल करने पर ये चौदह पंचे सत्तर होता है, ये फोर्टीन, यहां से कितना आ जा रहा है देखो fourteen into seven into thirty six, ये आ गया आर स्क्वायर का वैल्यू, ठीक है। तो मैं यहां से आर क्या ले लूंगा, देखो फोर्टीन को क्या लिख सकते हैं, सेवन इंटू टू लिख सकते हैं क्या, सेवन इंटू टू इंटू ये सेवन और ये थर्टी सिक्स को थर्टी सिक्स रहने देते हैं, ये ऐसा आ गया, ठीक है। चलिए इधर मैं आगे बढ़ जाता हूं, तो आर का वैल्यू यहां से कितना आ जाएगा, सेवन सेवन का रूट यहां से निकल जाएगा, यहां से निकल जाएगा सिक्स, तो सेवन सिक्स गया था फोर्टी टू बाहर निकल के सामने आ गया, forty two root two centimetre इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। Forty two root two centimetre, centimetre में दिया है, ठीक है। यदि ये ऑप्शन में दिया है तब तो ठीक है, और यदि नहीं दिया है तो हम लोग क्या करेंगे, फोर्टी टू इंटू ये one point four one four इसका वैल्यू होता है, किसका, रूट टू का वैल्यू होता है। बस यदि ऑप्शन में नहीं दिया है तब, यदि दिया है तो यही रोक देंगे, यदि नहीं दिया है तो forty two into one point four one four, और ये वैल्यू रूट थ्री और रूट टू का वैल्यू आपको याद रखना पड़ेगा, बहुत छोटा चीज होता है वो, ठीक है। इसको याद करेंगे, मल्टीप्लाई करके लिखेंगे, वो आंसर हो जाएगा, और यदि नहीं दिया तो एक स्टेप बच जाएगा, ठीक है। तो ऐसा एक क्वेश्चन और बना के देखते हैं, थोड़ा सा लगे क्वेश्चन लॉजिकल है और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक है। देखो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान से सुनना है। एक वृत्तीय मैदान की त्रिज्या पैंतीस मीटर है, एक लड़का उसके चारों ओर पांच किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से दस चक्कर कितनी देरी में लगा सकता है, कितनी देर में लगा सकता है। The radius of a circular field is thirty-five meter. In how much time a boy can complete ten rounds of it at speed of five kilometer per hour? ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ऐसा क्वेश्चन सर नहीं बन रहा है, डायरेक्ट सीधा सीधा बनाने का प्रयास भी नहीं करते हैं बहुत लोग, ठीक है ना। तो देखो डिस्टेंस, डिस्टेंस क्या होगा, वो उसका जो भी circumference होगा उसका कितने बार बोला है, टेन राउंड्स बोला है, तो उसको हम लोग टेन से मल्टीप्लाई करेंगे, डिस्टेंस निकालेंगे सबसे पहले, ठीक है। तो यहां से डिस्टेंस क्या हो जाएगा, ten rounds into two pi r, ऐसा ये कर लेंगे हम लोग। टेन राउंड्स लिया है, ten into two pi r ऐसा कर लेंगे, ठीक है। ये डिस्टेंस निकल के सामने आ जाएगा twenty into twenty two upon seven, और उसमें कितना दिया हुआ है, थर्टी फाइव दिया हुआ है, ये थर्टी फाइव।
सात पंचे ये पैंतीस हो गया, ठीक है, यहाँ से ये हंड्रेड और twenty two hundred, twenty two hundred metre, इसको क्या लिख सकते हैं, टू पॉइंट टू किलोमीटर। मतलब इतना डिस्टेंस वो कवर कर रहा है टेन राउंड्स में, दस बार घूम रहा है, इतना डिस्टेंस वो कवर कर रहा है। तो क्या पूछा हुआ है यहाँ पे, कितनी देर में लगा सकता है इस चक्कर को, ठीक है। तो यहाँ पे उसका स्पीड भी दिया हुआ है, ठीक है। तो टाइम is equal to क्या होता है, distance by speed. Time is equal to क्या होता है, डिस्टेंस बाय स्पीड। डिस्टेंस है two point two kilometre, kilometre में चेंज करने का वो ये था क्योंकि जो इसका स्पीड है ये भी किलोमीटर पर आवर में दिया है, बाई फाइव, ये हो जाएगा टाइम। ये निकलेगा आवर में, किसमें निकलेगा, आवर में। इसको मिनट में चेंज करेंगे, ये हो जाएगा twenty two upon fifty into sixty minute, into sixty minute, क्योंकि सिक्सटी से मल्टीप्लाई किया, ठीक है। ये और ये मैं कैंसिल कर लिया, ठीक है। यहां से ये कितना आ जाएगा देखो, ट्वेंटी टू इंटू सिक्स है, छः दूनी बारह, छः दूनी बारह एक तेरह, one thirty two divided by five, ये मिनट में ही आया है, ठीक है। इसको और मैं कर लेता हूं, ये कितने टाइम्स कैंसिल हो जाएगा देखो, पाँच दूनी दस, फिर थ्री और ये टू, पाँच छक्का तीस होता है क्या, ठीक है, पाँच छक्का तीस और ये टू, और चलेंगे आगे, टू बाई फाइव लिख लें क्या उसको, टू बाई फाइव, ऐसा लिख सकते हैं इसको, टू बाई फाइव मिनट, ये इसका आंसर हो जाएगा twenty six two by five minute. यदि और आगे इसको सेकंड में दिया है तो सेकंड में उसको क्या कर लेंगे, कन्वर्ट कर लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, देखो यहाँ पे छब्बीस मिनट चौबीस सेकंड आया हुआ है, उसको आप कन्वर्ट कर सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप बिल्कुल कर सकते हैं करना चाहें तो, ठीक है। तो twenty six two by five minute इसका आंसर हो जाएगा। ऑप्शन में जैसा दिया, मैं आपको ये समझाने की कोशिश कर रहा था कि डिस्टेंस कैसा निकलता है और डिस्टेंस के बाद उसका टाइम कैसे निकालते हैं, और ये कॉन्सेप्ट में circle का बस ये टू पाई are इस्तेमाल हुआ है, बाकी सब टाइम एंड डिस्टेंस का है। तो ये क्वेश्चन ऐसे ही क्वेश्चन जिसमें दो अलग अलग टॉपिक के कॉन्सेप्ट इस्तेमाल होते हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, उसको आपको बना के देखना चाहिए, उसको आप बिल्कुल बना के देखिए, वही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। मैं devesh dewangan आप लोग के लिए ऐसे ही लेसन्स लेके आता रहूंगा। आपने देखा कि ये पार्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, इसमें मैंने बहुत अच्छे अच्छे और सेलेक्टेड क्वेश्चन को लेकर आया अभी circle में, और भी ऐसे क्वेश्चन मैं लेके आपके सामने आऊँगा। बशर्ते आपसे इतनी उम्मीद है कि आप जो भी वीडियो देखते हैं उसको दोस्तों को बिल्कुल शेयर करें, क्योंकि जितने ज़्यादा शेयर होंगे उतना ही ज़्यादा एनर्जी मुझे मिलेगा नया वीडियो बनाने में। मैं बार बार इस चीज़ को बता चुका हूँ। तो मैं आप लोग के लिए ऐसे ही लेसन्स लेके आते रहूँगा, आप मेरे साथ बने रहिए। Thank you.